नमस्कार, आज हम बात करेंगे Mineral Resources of Rajasthan. Rajasthan के खनिज संसाधनों के बारे में आज हम बात करेंगे, जिसमें कि हम अधात्विक खनिजों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। Rajasthan के धात्विक खनिजों के बारे में हमने लास्ट के वीडियो में बात की थी, आज हम बात करेंगे अधात्विक खनिजों के बारे में। Rajasthan अधात्विक खनिजों की दृष्टि से समृद्ध है और यहाँ अनेक प्रकार के अधात्विक खनिज मिलते हैं। अगर हम इन अधात्विक खनिजों को कुछ श्रेणियों में बांटें तो वो है जैसे कि उर्वरक खनिज, इसके अंतर्गत आएँगे जिप्सम, रॉक फॉस्फेट, पाइराइट आदि खनिज। दूसरे नंबर पे हम बात करें बहुमूल्य पत्थर, इनमें आएँगे पन्ना, तांबड़ा, हीरा आदि। नेक्स्ट है आणविक एवं विद्युत उपयोगी खनिज, इसके अंतर्गत आएँगे जैसे कि अभ्रक, यूरेनियम आदि खनिज, है ना। नेक्स्ट है ऊष्मारोधी और उच्च ताप सह खनिज, इसके अंतर्गत हम एस्बेस्टॉस, फेल्सपार, सिलिका सैंड, चीनी मिट्टी, डोलोमाइट आदि खनिजों को इसके अंतर्गत सम्मिलित करेंगे। नेक्स्ट है रासायनिक खनिज, इसके अंतर्गत आएँगे जैसे कि नमक, बेराइट, चूना पत्थर, फ्लोराइट आदि। और लास्ट है इमारती पत्थर, इसके अंतर्गत आएँगे संगमरमर, ग्रेनाइट, स्लेट, सैंडस्टोन आदि खनिज। तो ये बात की हमने Rajasthan में मिलने वाले अधात्विक खनिजों की और उन अधात्विक खनिजों की श्रेणियों की, जिसके अंतर्गत हमने बात की कि कौन-कौन से खनिज सम्मिलित होते हैं या उनके अंतर्गत आते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे पहले एस्बेस्टॉस खनिज की। Rajasthan एस्बेस्टॉस खनिज का प्रमुख उत्पादक है और यहाँ देश का और यहाँ पे देश के कुल उत्पादन का नब्बे प्रतिशत भाग उत्पादित किया जाता है। और Rajasthan में एस्बेस्टॉस खनिज के जो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं वो है उदयपुर जिले के खेरवाड़ा और ऋषभदेव क्षेत्र, यानी उदयपुर जिले का जो खेरवाड़ा क्षेत्र और ऋषभदेव क्षेत्र है वो इसके प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। इसके अतिरिक्त नाथद्वारा, कांथल, आसीन, सलूम्बर, बरना से भी इसका उत्पादन किया जाता है। उदयपुर के अतिरिक्त Rajasthan में डूंगरपुर और अजमेर, उदयपुर और जोधपुर से भी एस्बेस्टॉस खनिज का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब फेल्सपार की। Rajasthan भारत के लगभग साठ प्रतिशत फेल्सपार का उत्पादन करता है और यह खनिज अभ्रक के सह उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है, यानी फेल्सपार अभ्रक खनि अभ्रक के साथ सह उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। और राज्य का जो अधिकांश फेल्सपार है वो अजमेर ज़िले से प्राप्त होता है, यानी कि फेल्सपार के उत्पादन में अजमेर ज़िले का एकाधिकार है और यहाँ से लगभग राज्य का 96 परसेंट फेल्सपार उत्पादित किया जाता है। अजमेर के अतिरिक्त Rajasthan में जयपुर, पाली, टोंक, सिरोही, उदयपुर, बांसवाड़ा जिलों में भी फेल्सपार सीमित रूप से पाया जाता है। अजमेर ज़िले में फेल्सपार अजमेर और ब्यावर के निकट और जयपुर ज़िले में डूंगरपुर और दादिया, बांदेव देवनी के तथा गुजरवाड़ा में यह उत्पादित किया जाता है। और पाली ज़िले में चावदिया, प्रतापगढ़ और डिंग डिगौर से इसका उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अभ्रक की। अभ्रक का उपयोग विद्युत उपकरण, सजावट के सामान, अग्नि प्रतिरोधक पदार्थों, वायरलेस, मोटर, वायुयान आदि में किया जाता है। और Rajasthan में भीलवाड़ा ज़िले में अभ्रक से ईंटें बनाने का उद्योग भी स्थापित किया गया है। Rajasthan में अभ्रक के उत्पादन की बात करें तो Rajasthan में अभ्रक का उत्पादन तीन पेटियों में मुख्यतः मिलता है। वो है, पहली है जयपुर टोंक पेटी, दूसरी है भीलवाड़ा उदयपुर पेटी और तीसरी है अन्य पेटी। सबसे पहले हम बात करें जयपुर टोंक पेटी की तो इसमें टोंक एवं दक्षिणी जयपुर ज़िले दक्षिणी जयपुर ज़िला सम्मिलित है और इसमें टोंक ज़िले का जो क्षेत्र है वो है बरला, मानखंड, शंकरवाड़ा, बारचोला, मिराऊ, धोली, बारेली और पालरी। ये टोंक ज़िले के प्रमुख अभ्रक की खाने हैं या टोंक ज़िले के प्रमुख अभ्रक उत्पादक क्षेत्र हैं। वहीं बात करें हम जयपुर की तो जयपुर में बंजारी और लक्ष्मी प्रमुख अभ्रक की खाने हैं। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं भीलवाड़ा उदयपुर पेटी की। भीलवाड़ा की बात करें तो भीलवाड़ा में नाथ की नेरी, तुनका, सिंदीरियास, चापरी, रतनगाजा, बंजारी, घोघास, भेमाली, कोचरिया, गोकुलपुरा और घावमंड प्रमुख अभ्रक उत्पादक क्षेत्र है। जबकि उदयपुर में चंपागढ़, धोलामेत्रा और मालवा प्रमुख अभ्रक उत्पादक क्षेत्र है। तीसरे नंबर पे हम बात करते हैं अन्य पेटी की तो इसके अंतर्गत अन्य छोटे अभ्रक उत्पादक क्षेत्र आते हैं, जिनमें सीकर में तोरावाटी तहसील तथा अजमेर, राजसमंद, अलवर और पाली ज़िले इसके अंतर्गत आते हैं, अन्य पेटी के अंतर्गत। तो ये तो बात की हमने अभ्रक की। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं जिप्सम की।
जिप्सम एक उपयोगी खनिज है जिसका उपयोग की रासायनिक उर्वरक, प्लास्टर ऑफ पेरिस, रंगरोधन आदि कार्यों में किया जाता है। और भारत में Rajasthan जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन करता है, जो कि देश के उत्पादन का नब्बे प्रतिशत है, यानी देश के कुल नब्बे कुल उत्पादन का Rajasthan नब्बे प्रतिशत उत्पादन करता है। Rajasthan में जिप्सम उत्पादन के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं। अगर इनकी बात करें तो ये है बीकानेर गंगानगर चूरू क्षेत्र, दूसरा है नागौर क्षेत्र और तीसरा है जैसलमेर बाड़मेर पाली जोधपुर क्षेत्र। सबसे पहले हम बात करते हैं बीकानेर गंगानगर चूरू क्षेत्र की। तो इसमें बीकानेर के जामसर गांव के निकट सबसे बड़ा जिप्सम भंडार है और इसके इसके अलावा लूणकरणसर, सियासर, हरकारसर और पुगला अन्य जिप्सम भंडार है। वहीं गंगानगर एवं हनुमानगढ़ क्षेत्र में भी जिप्सम के भंडार है। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं नागौर क्षेत्र। नागौर क्षेत्र भी जिप्सम भंडारों में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और तीसरे नंबर पे है जैसलमेर, बाड़मेर, पाली एवं जोधपुर क्षेत्र। जैसलमेर में मोहनगढ़, हपीरवाली धानी, लाखा तथा जोधपुर के पोकरण क्षेत्र में जिप्सम का उत्पादन किया जाता है या जिप्सम के यहाँ भंडार है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब रॉक फॉस्फेट की। रॉक फॉस्फेट खनिज का इसका उपयोग रासायनिक उर्वरकों में किया जाता है और रॉक फॉस्फेट ऐसी चट्टानों से प्राप्त होता है जिसमें एक अथवा अधिक फॉस्फेट खनिज विद्यमान होते हैं। और Rajasthan देश का लगभग छप्पन प्रतिशत रॉक फॉस्फेट का उत्पादन करता है। Rajasthan में प्रमुख रॉक फॉस्फेट के उत्पादक क्षेत्रों की बात करें तो इनमें प्रमुख है उदयपुर, बांसवाड़ा, जैसलमेर और जयपुर। उदयपुर की बात करें तो उदयपुर में कानपुर, कारबेरिया, डाफन कोटड़ा, मटून, सीसारमा सॉरी सीसारमा, नीमच माता, बड़ा गांव तथा झामर कोटड़ा क्षेत्र है जो कि प्रमुख रॉक फॉस्फेट उत्पादक क्षेत्र है। वह दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं बांसवाड़ा की, तो बांसवाड़ा में स्लोपेट क्षेत्र है जो कि प्रमुख रॉक फॉस्फेट उत्पादक क्षेत्र है। जैसलमेर की बात करें तो जैसलमेर में बिरमानिया एवं फतेहगढ़ प्रमुख क्षेत्र है। और लास्ट में बात करें जयपुर की तो जयपुर में है अडूका अदवानी राजगढ़ तहसील में है जो कि प्रमुख रॉक फॉस्फेट उत्पादक क्षेत्र है।
अब हम बात करते हैं Rajasthan में मिलने वाले प्रमुख इमारती पत्थरों के बारे में। तो Rajasthan में अनेक प्रकार के इमारती पत्थर मिल आ, मिलते हैं, उपलब्ध हैं। इनमें सबसे पहले हम बात कर, करें संगमरमर की, तो राज्य में संगमरमर का उत्पादन, Rajasthan में संगमर के संगमरमर के उत्पादन के अनेक क्षेत्र हैं। इनमें उत्तरी पूर्वी क्षेत्र सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। इसी उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में मकराना क्षेत्र है जो कि संगमरमर के उत्पादन के लिए विश्वविख्यात है और यह क्षेत्र मकराना क्षेत्र नागौर जिलों में स्थित है। और मकराना के अलावा Rajasthan में संगमरमर का उत्पादन किशनगढ़, परबतसर, अलवर, सीकर, सिरोही से भी किया जाता है। और इसी तरह दक्षिणी पश्चिमी Rajasthan में उदयपुर, राजसमंद और बांसवाड़ा में भी संगमरमर निकाला जाने लगा है। राज्य में Rajasthan में जालोर, पाली, बूंदी, अजमेर में भी संगमरमर उपलब्ध है, लेकिन इन क्षेत्रों में इनकी खानें सीमित है और इस इन क्षेत्रों में इस संगमरमर का खनन भी सीमित मात्रा में हो रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं चूना पत्थर की। चूना पत्थर राजस चूना पत्थर के लिए Rajasthan के सॉरी Rajasthan चूना पत्थर के उत्पादन में महत्वपूर्ण स्थान रखता है और महत्वपूर्ण है ये। चूना पत्थर का उपयोग इमारती पत्थर के रूप में तथा सीमेंट और चूना बनाने में किया जाता है। और Rajasthan में चूना पत्थर का उत्पादन सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बूंदी, जैसलमेर, बांसवाड़ा, कोटा, अजमेर, अलवर, जयपुर, नागौर, जोधपुर जिलों से किया जाता है। और इसमें तीन श्रेणी से चूना पत्थर का प्रयोग होता है, जैसे कि जलाने योग्य चूना पत्थर का उत्पादन, इमारती और सीमेंट ग्रेड चूना पत्थर, इसके लिए इसका उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बालू का पत्थर की। बालू का पत्थर Rajasthan में प्रमुखता से जो प्रमुख रूप से मिलता है वो क्षेत्र है जोधपुर, कोटा, बूंदी और भीलवाड़ा। जोधपुर की बात करें तो जोधपुर में सफ़ेद एवं भूरा सफ़ेद एवं भूरा, करौली के डांग क्षेत्र में सफ़ेद और लाल और चितका चिकती तारी, कोटा में कोटा स्टोन और बूंदी और भीलवाड़ा क्षेत्रों में यह इसका मुख्यतः उत्पादन किया जाता है। इसके अतिरिक्त नेक्स्ट हम बात करते हैं बहुमूल्य पत्थर की। Rajasthan बहुमूल्य पत्थरों के उत्पादन के लिए भी प्रसिद्ध है। यहाँ पर पन्ना और तांबड़ा प्रमुख रूप से उत्पादित होते हैं। सबसे पहले हम बात करें पन्ना की, तो पन्ना इसका उपयोग आभूषणों में किया जाता है और यह एक सुंदर हरे रंग का चमकीला रत्न होता है।
पन्ना मुख्यतः उदयपुर जिले के उत्तर में एक पेटी से निकाला जाता है, यानी उदयपुर जिले के उत्तरी भाग में एक इसकी एक पेटी मिलती है, जिसका विस्तार देवगढ़ से दक्षिण में कांकरोली तक है, जो आपकी राजसमंद जिले में है। यहाँ पन्ने की प्रमुख खाने हैं, जिनमें है कालगुमान क्षेत्र, टिक्की क्षेत्र, गोंगुदा क्षेत्र और अजमेर के राजगढ़ क्षेत्र से भी इसके निक्षेप मिले हैं। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं तांबड़ा की, तो ये एक अन्य बहुमूल्य रत्न है जो कि लाल गुलाबी रंग का पारदर्शी रत्न होता है, जो आभूषणों में प्रयोग में होता है। Rajasthan में तांबड़ा, Rajasthan तांबड़ा के उत्पादन के लिए एकाधिकार रखता है और Rajasthan में तांबड़ा टोंक जिले के राजमहल और अजमेर के सरवाड़ा क्षेत्र से निकाला जाता है। टोंक जिले में राजमहल, गांवरी, कुशलपुरा, जनकपुरा ये प्रमुख क्षेत्र है तांबड़ा उत्पादन के और अजमेर में सारवाड़ा प्रमुख क्षेत्र है। तो ये तो बात की आज हमने Rajasthan में मिलने वाले प्रमुख अधात्विक खनिजों की और उनके क्षेत्रों की कि कौन-कौन से क्षेत्रों से उनका उत्पादन किया जाता है। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.